भारत में आधार कार्ड में नाम कैसे बदले? क्या आप भारत में रहते हैं? और क्या आपके आधार कार्ड में आपका नाम गलत हो गया है? क्या आपके आधार कार्ड में आपके माता-पिता का नाम गलत हो गया है? और क्या आप अपने आधार कार्ड में नाम चेंज करवाना चाहते हैं। अगर हाँ, तो आपका Your Doorstep चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप भारत में अपने आधार कार्ड में नाम कैसे बदलें। तो अगर आपको इसी की पूरी जानकारी चाहिए, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। आधार कार्ड में नाम चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपना एक गजट बनवाना होगा। जो कि एक कानूनी दस्तावेज है, गजट बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा। पहला एफिडेविट बनवाना, एफिडेविट बनवाने के लिए आप किसी वकील से संपर्क कर सकते हैं। एफिडेविट में आपको अपना नाम, अपने माता-पिता का नाम नाम बदलने का कारण लिखवाना होगा. दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना. समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको अपने स्टेट के भाशा और अंग्रेजी दोनों भाशा के समाचार पत्र में नाम बदलने की पूरी जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है तीसरा, सीडी बनवाना जिसके लिए आपको अपने किसी device के अंदर Microsoft की Word application को open करना है और उसमें नाम बदलने की सारी जानकारी लिखकर उस file को burn कर देना है इस तरह से आपका CD बन जाएगा जब तीनों दस्तावेज बन जाएगे उसके बाद इन्हीं तीनों दस्तावेजों को Gazette Office जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए apply कर देना है फिर 30 से 40 दिन के अंदर आपका Gazette Government की website पर update कर दिया जाएगा जहां से आप अपना Gazette डाउनलोड कर सकते हैं फिर आपको अपना Gazette साथ में पुराना आधार कार्ड लेना है और किसी नजदी की आधार कार्ड सेंटर में जाकर अपने आधार कार्ड में नाम चेंज करवा लेना है हमें उमीद है कि इस वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होगी लेकिन अब भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर काल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं हमारी टीम आप लिए पर्फेक्ट